हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल ऑनलाइन एजुकेशन में। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर Parveen Thakur आज जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ वो है HP SET 2020 paper two political science जो हेल्ड किया गया था 22/11/2020 को। तो इसका Paper-II Political Science जो है मैं आप लोगों के बीच सॉल्व करके प्रस्तुत कर रहा हूं। तो जो लोग जो है ये देखना चाहते हैं कि उनके कितने मार्क्स बन रहे हैं तो उन लोगों के लिए यह वीडियो बहुत बेनिफिशियल साबित होगी। यदि आप इसका pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो इसमें प्रश्न पूछे गए थे वो कुल जो है 100 प्रश्न इसमें पूछे गए थे, 200 मार्क्स का यह जो है कुल पेपर था और 2 घंटे में आपको अटेम्प्ट करना था। तो paper two political science state eligibility test में जो प्रश्न पूछे गए थे वो कुछ इस प्रकार से थे। तो Paper-II Political Science जो है मैक्सिमम मार्क्स जो इसमें 200 थे। तो जो पहला प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था कि J S Mill ideas of liberty was. तो जे एस मिल का जो आइडिया ऑफ लिबर्टी है ये जो है कॉलेज कैडर असिस्टेंट प्रोफेसर के जो है एग्ज़ाम में भी एच पी पी एस सी द्वारा पूछा गया था। तो वहाँ पर जो इसका फाइनल आंसर आया था वो आया था नेगेटिव। तो यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर जो है 1 का आंसर जो है बी होगा। उनकी जो स्वतंत्रता का सिद्धांत है वो नकारात्मक है। और जो है यदि आप में से इसका किसी को एग्जैक्ट आंसर, वैसे तो यही इसका एग्जैक्ट आंसर है, फिर भी यदि किसी को लगता है तो वो कमेंट बॉक्स में लिख सकता है। एक का आंसर जो है बी होगा। दूसरा प्रश्न पूछा था the group of equality opponent is. तो ग्रुप ऑफ जो इक्वालिटी इकोनेंट ओपोनेंट है वो है एरिस्टोटल, प्लेटो एंड टॉकेवली। तो दो का आंसर यहाँ पर बी होगा। तीन नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following statement is correct with reference to social justice. तो तीन नंबर प्रश्न का आंसर बी होगा, it violates the principle of equality. तो तीन का आंसर बी होगा। चार नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था मैच द फॉलोइंग। आपने जो है थिंकर का मिलान करना था उनके नोशन से, उनके विचार से। तो इसमें जो जे एस मिल है, जे एस मिल जो है रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की बात करते हैं, आर एच टाउनी जो है इक्वालिटी की बात करते हैं, जॉन रॉल्स जो है डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस की बात करते हैं, नोजिक जो है एंटाइटलमेंट, थ्योरी ऑफ एंटाइटलमेंट की जो है संज्ञा, ये थ्योरी ऑफ एंटाइटलमेंट देते हैं। तो इस हिसाब से चार का आंसर जो है आंसर यहाँ पर ए जो है होगा। तो चलिए जो हिंदी में है वो लोग भी देख सकते हैं कि जो है क्या-क्या जो है आंसर होंगे। तो इसमें जो है इस प्रकार आंसर होंगे। तो पाँच नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था कि who equated democracy with treasure. तो ये थी रॉबर्ट मिशेल। रॉबर्ट मिशेल जो है डेमोक्रेसी को ट्रेजर से जो है इक्वेट करते हैं। तो पाँच का आंसर जो है सी होगा। छः नंबर प्रश्न था who talks about governmentalisation of state, तो ये बात करते हैं फुकोल्ट, गवर्नमेंटलाइजेशन ऑफ स्टेट। छः का आंसर जो है डी होगा, छः का आंसर जो है डी होगा। सात नंबर प्रश्न पूछा गया था कि फाइंड द करेक्ट पेयर, तो इसमें जो करेक्ट पेयर है मल्टीकल्चरल सिटीजनशिप की बात जो है बिल किमलिका करते हैं, तो सात का आंसर जो है एग्जैक्ट आंसर जो है डी रहेगा। आठ नंबर प्रश्न पूछा गया था कि which one of the following is not a principle of Marxism, तो जो सरप्लस प्राइस है ये जो है मार्क्सिज्म का प्रिंसिपल नहीं है, वो सरप्लस वैल्यू की बात करते हैं, वो जो है सरप्लस जो है प्राइस की बात नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर जो है आठ का आंसर डी होगा। नौ नंबर प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था कि who is the author of the book the yellow wallpaper, तो बुक जो लिखी गई है येलो वॉलपेपर ये लिखी गई है चार्लोट पार्किन जिलमैन के द्वारा। तो नाइन का आंसर जो एग्जैक्ट है वो है ए। दस नंबर प्रश्न पूछा गया था who stated that recognition not cognition is the basis of multiculturalism, तो ये जो है चार्ल्स टेलर जो है ये कहते हैं कि वैसे ये कम्युनिटेरियन थिंकर में आते हैं, मैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, पर दस का मोस्ट प्रोबेबली जो आंसर है वो जो है बी होगा दस का। ग्यारह नंबर प्रश्न जो पूछा गया है who said virtue is knowledge, तो ये कहा था सुकरात ने। ग्यारह का एग्जैक्ट आंसर जो है ए होगा, सुकरात। बारह नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following is the best form of government according to Aristotle, तो एरिस्टोटल के अनुसार जो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या जो उनकी आइडल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी जिसको जो है वो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मानती थी वो थी मोनार्की। जो है मोनार्की को वो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मानती थी, और मोनार्की के बाद यदि वो किसी दूसरी गवर्नमेंट पर जो है सबसे ज़्यादा जो है अगर ट्रस्ट करते थे वो जो है पॉलिटी थी। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली और हंड्रेड परसेंट इसका आंसर जो है मोनार्की होना चाहिए। बाकी आप official answer key से इसको देख सकते हैं। अगर आप पुस्तक में देखेंगे प्रभुदत्त शर्मा में तो वहाँ पर जो है आपको ये मोनार्की ही इसका आंसर जो है मिलेगा। तेरह नंबर प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था which one of the following is not related with Machiavelli, तो मैकियावेली जो है वेलफेयर स्टेट की बात नहीं करते हैं। तेरह का आंसर यहाँ पर डी होगा। चौदह नंबर प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था थिंकर का मिलान जो है आइडिया से करना था, तो हॉब्स जो बात करते हैं वो करते हैं man as a solitary poor nasty and brutish की। रूसो जो है मैन को एक जो है नोबल सेवेज मानते हैं। कार्ल मार्क्स जो है बात करते हैं man as the creator of history, और जॉन रोल्स बात करते हैं man as a rational individual. तो यहाँ पर चौदह का आंसर जो है बी होगा। तो जो आप जो है pdf डाउनलोड कर सकते हैं इसका वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से। पंद्रह नंबर प्रश्न पूछा था who said I and fear were born twins together. तो ये हॉब्स की डिक्टेशन है। ये, ये कहते हैं कि जब जो है स्पेनिश आर्माडा जो है वॉर हो रहा था, सिविल वॉर हो रहा था इंग्लैंड में, तो I and fear were the twins of together, together. तो पंद्रह का आंसर जो है ए रहेगा। सोलह नंबर प्रश्न था which of the following is are writing of John Locke. तो ये सारी की सारी राइटिंग जो है जॉन लॉक की है, तो सोलह का आंसर जो है डी रहेगा यहाँ पर। और इसके बाद जो है सत्रह नंबर प्रश्न पूछा गया था कि arrange the following books of Marx in chronological order in terms of their publication. तो यहाँ पर जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बनेगा सत्रह का आंसर ए होगा। पहले जो है ये पुस्तक रहेगी, ये पुस्तक इन्होंने लिखी थी 1844 में, इकोनॉमिक एंड फिलोसफिकल मैनिफेस्टो। फिर इन्होंने लिखी थी जो है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, ये लिखी थी 1848 में। उसके बाद जो है इन्होंने लिखी थी वैल्यू प्राइस एंड प्रॉफिट 1865 में, और दास कैपिटल या द कैपिटल इन्होंने लिखी थी 1867 में। तो 17 का आंसर जो है यहाँ पर ए रहेगा, हंड्रेड वन परसेंट श्योर है ये। एटीन नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following is not a component of Hegel dialect. तो जो हीगल का डायलेक्ट है उसमें जो है थीसिस रहता है, एंटीथीसिस रहता है, सिंथेसिस रहता है, बल्कि परेक्सिस नहीं रहता है। तो एटीन का आंसर जो है बी होगा यहाँ पर, पैरेक्सिस। नाइनटीन नंबर पूछा था the idea of hegemony is associated with which one of the following. तो जो आइडिया ऑफ हेजेमनी है वो एंटोनियो ग्रामशी देते हैं, तो उन्नीस का आंसर यहाँ पर सी रहेगा। बीस नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following was not a movement led by Mao. तो माओ के द्वारा जिस मूवमेंट का नेतृत्व नहीं किया गया था माओ जेडोंग के द्वारा, वो था बीस का बी पीपल कम्यून मूवमेंट। बाकी hundred flower movement, great leap forward और कल्चरल मूवमेंट का इन्होंने नेतृत्व किया था। तो बीस का आंसर यहाँ पर बी जो है रहेगा। अगला जो प्रश्न पूछा गया था question number twenty one, according to Kautilya Dhanvan क्या था। तो कौटिल्य चार प्रकार के दुर्ग की बात करते हैं, तो उनमें जो धानवन था, पार्वत दुर्ग है, धानवन दुर्ग है या मरुस्थल जो है, ये सारे वो जो है दुर्ग के प्रकार बताते हैं। तो इक्कीस का आंसर यहाँ पर बी रहेगा। बाईस नंबर प्रश्न पूछा था आगनसुता इज रिलेटेड विद, तो आगनसुता जो है दीघा निकाय से संबंधित है। बाईस का आंसर जो है यहाँ पर ए रहेगा, दीघा निकाय। तेईस नंबर प्रश्न पूछा था who said the head of the state and the head of the religion religion are twin brother. तो ये कहा था बरानी ने, जियो बरानी ने। ट्वेंटी थ्री का आंसर जो है बी रहेगा। चौबीस नंबर प्रश्न पूछा था धर्मशास्त्र एक्सप्लेन, तो जो धर्मशास्त्र एक्सप्लेन करता है इसका आंसर चौबीस का आंसर डी आएगा, ऑल ऑफ द दीज. ये आश्रम की बात करते हैं, पुरुषार्थ की बात करते हैं और वर्णा की बात करते हैं। पच्चीस नंबर प्रश्न पूछा था who said that if God accept untouchability I will not call him God. तो मेरे हिसाब से मोस्ट प्रोबेबली जो इसका आंसर आ रहा है वो आ रहा है तिलक। फिर, फिर भी आप इसको जो है चेक कर सकते हैं official answer key से। पच्चीस का आंसर मोस्ट प्रोबेबली तिलक होना चाहिए, ये इनकी कोट है।
पच्चीस का आंसर जो है तिलक होगा। छब्बीस नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था करेक्ट पेयर जो है आपने फाइंड करना था। तो जो यहाँ पर जो करेक्ट इनकरेक्ट पेयर है, अंबेडकर जॉन डीवी से प्रभावित थे, गांधी जॉन रस्किन से प्रभावित थे, एम एन रॉय लेनिन से प्रभावित थे, नेहरू चैम्बरलेन से प्रभावित नहीं थे। छब्बीस का आंसर जो है एग्जैक्ट आएगा डी। सत्ताईस नंबर प्रश्न पूछा था which one of the following is not a book written by Ambedkar. तो जो बुक नहीं लिखी गई थी अंबेडकर द्वारा वो था who were the Brahmin. तो जो है ट्वेंटी सेवन का आंसर जो है डी है, इन्होंने who were the Shudra ये पुस्तक लिखी है। ट्वेंटी सेवन का आंसर जो है डी यहाँ पर रहेगा, ये पुस्तक इन्होंने नहीं लिखी है। ट्वेंटी एट नंबर जो प्रश्न पूछा था the cult of Charkha written by Tagore is a critique of. तो इसका आंसर जो है अट्ठाईस का आंसर डी है। गांधीयन थॉट की भी क्रिटिक थी, स्वदेशी मूवमेंट की भी और मास पार्टिसिपेशन की भी क्रिटिक थी। तो अट्ठाईस का डी। उनतीस नंबर प्रश्न जो पूछा गया था वो पूछा गया था कि थिंकर और उनके आइडियाज़ को मैच करना है। तो एम एन रॉय जो आइडिया देते हैं वो है रेडिकल ह्यूमनिज्म, राम मनोहर लोहिया बात करते हैं सप्त क्रांति की, जयप्रकाश नारायण बात करते हैं पार्टीलेस डेमोक्रेसी की और दीनदयाल उपाध्याय बात करते हैं द आइडिया ऑफ चित्ती। तो यहाँ पर जो उनतीस का आंसर रहेगा वो एग्जैक्ट रहेगा बी। उनतीस का आंसर जो है बी यहाँ पर सही रहेगा। तीस नंबर प्रश्न पूछा था who is the exponent of spiritual nationalism, तो श्री अरविंदो। तीस का आंसर ए रहेगा, श्री अरविंदो जो है स्पिरिचुअल नेशनलिज्म के एक्सपोनेंट है। थर्टी वन प्रश्न पूछा था which one of the following statement is incorrect with regard to comparative politics. तो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के रिगार्ड में जो इनकरेक्ट जो स्टेटमेंट है वो है इट कंपेयर्स इंस्टीट्यूशन और नॉट स्ट्रक्चर। थर्टी वन का आंसर जो है यहाँ पर बी रहेगा। थर्टी वन का आंसर जो है क्या रहेगा, बी यहाँ पर रहेगा। यह संस्थाओं की तुलना करती है ना कि संरचनाओं की। बत्तीस नंबर प्रश्न पूछा था कि which one of the following is not generally studied under new institutional. तो जो इसका आंसर रहेगा बत्तीस का आंसर रहेगा डी, क्लासिक्स को स्टडी इसमें नहीं किया जाता है। बत्तीस का आंसर डी रहेगा। तैंतीस नंबर प्रश्न था the countries of the third world are now known as the countries of. तो इनको जो है कंट्रीज ऑफ जो है बुलाया जाता है ग्लोबल साउथ। तैंतीस का आंसर जो है ए रहेगा। चौंतीस नंबर प्रश्न था who consider ethnie as the basis of nationalism. तो इसका जो आंसर है वो होगा अर्नेस्ट गेलनर, क्योंकि ये जो है एथनिक आधार पर नेशनलिज्म की जो है थ्योरी देते हैं। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो बेनेडिक्ट एंडर एंडरसन है ये नेशनलिज्म से जुड़े हुए हैं, एंथनी डी स्मिथ है ये भी नेशनलिज्म की बात करते हैं, अर्नेस्ट गेलनर है ये भी नेशनलिज्म की बात करते हैं, पॉल ब्रास जो है नेशनलिज्म की बात मुझे लगता है नहीं यहाँ पर करते हैं। तो थर्टी फोर्थ का जो मोस्ट प्रोबेबली आंसर होगा वो होगा बी जो है अर्नेस्ट गेलनर। बाकी आप official answer key से इसको चेक कर सकते हैं जब official answer key आएगी। थर्टी फाइव नंबर प्रश्न था who is the author of the book globalisation and its discontents. तो इसके जो ऑथर है वो है जोसेफ शिलजित। तो थर्टी फाइव का आंसर जो है ए रहेगा। थर्टी सिक्स नंबर जो प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया था कि कॉन्सेप्ट और थिंकर्स को आपने मिलाना था। तो सिविक कल्चर की जो बात करते हैं वो करते हैं सिडनी वर्वा, पॉलिटिकल सिस्टम की बात करते हैं डेविड ईस्टन, और पॉलिटिकल डेवलपमेंट की बात करते हैं लूशियन पाई, पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन की बात सैमुअल पी हंटिंगटन करते हैं। तो 36 का जो आंसर रहेगा वो रहेगा बी, जो है एग्जैक्ट 36 का आंसर जो है बी रहेगा। तो इसके बाद जो अगला प्रश्न पूछा गया था, सैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था कि which one of the following is incorrect statement with regard to the British monarch. तो ब्रिटिश मोनार्क की रिगार्ड में जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है सैंतीस का D, the monarch can dissolve the parliament. तो मोनार्क जो है पार्लियामेंट को डिसॉल्व नहीं कर सकता है, यह इनकरेक्ट स्टेटमेंट है इनके रिगार्ड में। थर्टी एट नंबर प्रश्न पूछा गया था which of the following is correct chronological order of the office held by the Chinese communist leader. तो थर्टी सेवन थर्टी एट का आंसर ए रहेगा। सबसे पहले माओ त्से तुंग, फिर डेंग जियाओपिंग, फिर जियांग ज़ेमिन, फिर जो है शी जिनपिंग। तो थर्टी एट का आंसर जो है ए रहेगा। थर्टी नाइन पूछा था प्रश्न, who is associated with Washington consensus. तो वॉशिंगटन कॉन्सेंसस से जो संबंधित है वो है जॉन विलियमसन। तो थर्टी नाइन का आंसर जो है बी रहेगा। फोर्टी नंबर प्रश्न पूछा था Borin Vrock Burke Rice Vogt are the founder exponent of, तो ये है पॉलिटिकल पार्टीज के एक्सपोनेंट। फोर्टी का आंसर जो है डी रहेगा। फोर्टी वन नंबर प्रश्न पूछा था who among the following is not a green political politics theorist. तो ग्रीन पॉलिटिक्स जो थ्योरिस्ट है वो नहीं है जो, वो है टी एच ग्रीन। फोर्टी वन का आंसर जो है बी यहाँ पर रहेगा। तो फोर्टी टू नंबर जो प्रश्न पूछा था वो पूछा था new new debate in international relation. तो जो न्यू न्यू डिबेट है I R में, इंटरनेशनल रिलेशन में, वो है convergence of neo realist and neo liberalist. तो फोर्टी टू का आंसर जो है ए रहेगा। फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न जो है pacta sunt servanda Latin word stands for, तो इसका आंसर आएगा बाइंडिंग ट्रीटीज। फोर्टी थ्री का आंसर जो है यहाँ पर ए रहेगा। और 44 नंबर प्रश्न पूछा था the term embedded liberalism is given by, तो ये दी गई है जॉन रगी के द्वारा। 44 का आंसर जो है ए रहेगा। 45 नंबर प्रश्न पूछा गया था who among of the following is not a feminist international relation thinker, तो जो थ्योरिस्ट नहीं है वो है मैरी कॉल्डोर। 45 का आंसर जो है डी रहेगा। 46 पूछा था the Rio conference on sustainable development was convened in the year, तो ये कन्वीन की गई थी ईयर 2012 में। 46 का आंसर सी रहेगा। 47 पूछा था who is the author of the book monoculture of the mind, तो ये लिखी है वंदना शिवा के द्वारा। 47 का आंसर जो है सी रहेगा। 48 नंबर पूछा था Brexit divorce bill is related to, ये है फाइनेंशियल सेटलमेंट से संबंधित। 48 का आंसर जो है यहाँ पर ए रहेगा। 48 का आंसर जो है क्या रहेगा यहाँ पर ए जो है रहेगा। 49 नंबर प्रश्न पूछा था न्यूक्लियर अम्ब्रेला रेफर टू, तो ये रेफर करता है protection by the major nuclear power जो है। 49 का आंसर ए रहेगा। 50 नंबर प्रश्न पूछा गया था match the following and choose the correct answer from the given codes, तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा डी। यहाँ पर जो है एक इस्लामिक रेवोल्यूशन 1979 में आई थी, अमेरिकन वॉर जो हुआ था में। द वॉर एट वाटरलू ये 1815 में हुआ था नेपोलियन का। और चार नंबर था द योम किपोर वॉर, ये हुआ था 1973 में। तो आंसर जो है 50 का यहाँ पर डी रहेगा। 51 नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following is not means achieving of the objective of Indian foreign policy. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। 51 का आंसर जो है friendship with all country. 52 नंबर प्रश्न था Marshall Plan was a part of which of the following. तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी थी जिसके तहत जो है यूरोप के 12 देशों को जो है आर्थिक सहायता दी गई थी मार्शल प्लान के तहत जो है शीत युद्ध के समय में। तो 52 का आंसर जो है बी आएगा, इकोनॉमिक डिप्लोमेसी थी ये यूएसए की जो है मार्शल प्लान। इसके अलावा जो है 53 नंबर प्रश्न पूछा गया था NAM was established at which of the following conference. तो बेलग्रेड कॉन्फ्रेंस जो हुई थी 40 जो है 53 प्रश्न का आंसर जो है बी रहेगा, बेलग्रेड कॉन्फ्रेंस। 54 नंबर प्रश्न पूछा था with which country did India start its first anti terror dialogue in the post Uri attack. तो जब पोस्ट उरी अटैक जो है भारत ने चाइना के साथ जो है एंटी टेरर डायलॉग किया था। 54 का आंसर जो है यहाँ पर डी जो है रहेगा। 55 पूछा था the G sat nine was launched by ISRO in 2017 help which of the following. तो सार्क को जो है हेल्प करने के लिए ये जो है 55 का आंसर जो है यहाँ पर सी रहेगा। 56 पूछा था which of the newest member in SAARC. तो अफगानिस्तान जो है सार्क का न्यू मेंबर है। 56 का आंसर जो है सी यहाँ पर रहेगा। 57 पूछा गया था सुभाष चंद्र बोस जो है आपदा प्रबंधन पुरस्कार is initiated by the government of India in which of the following field. तो डिजास्टर मैनेजमेंट की फील्ड में इस पुरस्कार को इनिशिएट किया गया है। 57 का आंसर जो है डी रहेगा। 58 नंबर प्रश्न पूछा गया था which of the following is not the mission of India's national action plan on climate change. तो India's national action plan on climate में जो नहीं आता है वो है नेशनल बेस्ड जो है मिशन, इसमें नहीं आता है, बाकी सारे के सारे इसमें आते हैं। ये 101% श्योर है। 58 का आंसर जो है सी रहेगा। 59 नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था which is the first BRICS declaration that names L E T J E M as terrorist group. तो ये जियामिन डिक्लेरेशन हुई थी चाइना में। 59 का आंसर जो है बी रहेगा। 60 नंबर प्रश्न था in which year did India become a full member of Shanghai Cooperation. तो इंडिया बना था 2017 में इसका मेंबर। 16 का आंसर जो है सी रहेगा 2017। 61 नंबर प्रश्न पूछा गया था the demand for making the constitution of India was made for the first time in which of the following. तो स्वराज्य बिल में जो है सबसे पहले इसकी डिमांड की गई थी। 61 का आंसर जो है बी रहेगा। 62 पूछा गया था The election for the member of constituent assembly was made by which of the electoral system. तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को चुनने के लिए जिस जो है इलेक्ट्रल सिस्टम का यूज़ किया गया था वो जो है आंशिक तौर पर प्रोपोर्शनल था और आंशिक तौर पर फर्स्ट पास्ट द पोस्ट था। तो यहाँ पर जो है मैं श्योर नहीं हूँ हंड्रेड परसेंट, पर मेरे हिसाब से इसका आंसर जो है यहाँ पर सिक्सटी टू का जो है डी होना चाहिए। बाकी आप official answer key के आने पर जो है आप चेक कर सकते हैं। और अगर आप जो है लक्ष्मीकांत को इंडियन पॉलिटी को देखेंगे तो वहाँ पर आप पाएंगे कि वह पार्शियली जो है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन था और जो है पार्शली वो जो है ऐसे ही चुने नॉमिनेट किए गए थे। तो सिक्सटी टू का आंसर मेरे हिसाब से यहाँ पर डी होना चाहिए। तो यदि आपको किसी को एग्जैक्ट आंसर आता है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Sixty three, who equated directive principle of state policy as a cheque the payment of which is left with the convenience of bank. तो ये कहा था के टी शाह ने। सिक्सटी थ्री का आंसर जो है सी रहेगा। सिक्सटी फोर कहा प्रश्न था, privy purses were abolished by the which constitutional amendment. तो सिक्सटी फोर का आंसर यहाँ पर बी रहेगा। ट्वेंटी सिक्स अमेंडमेंट के द्वारा प्रीवी पर्स को अबोलिश किया गया था। तो जो है ट्वेंटी सिक्स अमेंडमेंट के द्वारा ये किया। सिक्सटी फाइव नंबर प्रश्न पूछा था, the legislative member of which one of the following states union territory are not included in the electoral college for the president of India. तो इस जम्मू कश्मीर के जो लेजिस्लेटिव असेंबली है यहाँ से जो है प्रेसिडेंट की चुनाव की जो इलेक्ट्रल कॉलेज है उसमें भाग नहीं लेते हैं। सिक्सटी फाइव का आंसर जो है ए रहेगा। हालांकि बात चली हुई थी लेकिन श्योर जो है इसमें नहीं है। सिक्सटी सिक्स नंबर प्रश्न पूछा गया था, which one of the following is true with regard to the joint sitting of the parliament. तो जो इसमें राइट है वो है सिक्सटी सिक्स का C, the joint sitting is convened by the president. Sixty six का आंसर जो है सी रहेगा। सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न पूछा गया था, which of the following parliamentary parliamentarian continue to stay life long as speaker right from the election till death. तो मैं इसमें श्योर नहीं हूँ, यदि आपको इसका आंसर आता है तो कमेंट में ज़रूर कीजिए या आप ऑफिशियल की से इसको चेक कर सकते हैं। सिक्सटी एट नंबर प्रश्न पूछा गया था, who use the term social action litigation in place of public interest litigation. तो ये उपेंद्र बख्शी द्वारा जो है जो है लिखा गया है जो है एक ऐसे जिसमें उन्होंने जो है सोशल एक्शन लिटिगेशन का यूज़ किया है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के ऊपर। सिक्सटी एट का आंसर जो है सी रहेगा, उपेंद्र बख्शी। सिक्सटी नाइन नंबर प्रश्न था, the formation of legislative council in state is made. तो जो लेजिस्लेटिव काउंसिल की जो फॉर्मेशन है वो तब होती है यदि जो है पार्लियामेंट को जो है रिकमेंड करे लेजिस्लेटिव असेंबली उस स्टेट की, तो फिर पार्लियामेंट जो है उसको रिकमेंड कर सकता है। सिक्सटी नाइन का आंसर जो है यहाँ पर बी रहेगा।
सेवेंटी नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो जो है कमेटी और उनकी रिपोर्ट्स जो है ईयर वाइज बतानी थी, तो इसका आंसर जो है ए रहेगा। ए जो है सेम जो है उसमें है, ये जो है गोस्वामी कमेटी 1990 में आई थी, इंद्रजीत गुप्ता 98 में आई थी, वीरभद्रा कमेटी 93 में, 24 में। तो इसका जो आंसर आएगा ए जो है एक का एक, जो है दो का दो, तीन का तीन, चार का चार, जो है सेवेंटी का आंसर जो है ए आएगा। सेवेंटी वन पूछा था the strategy for new India at the rate seventy five is reported by, तो ये जो है नीति आयोग द्वारा रिपोर्ट की गई थी। सेवेंटी टू नंबर प्रश्न पूछा गया था new economic policy nineteen ninety was the handiwork of, तो ये था मनमोहन सिंह इस समय जो है जो है <clears throat> ये जो है मिनिस्टर थे। 72 का आंसर जो है बी आएगा। 73 जो प्रश्न पूछा गया है वो पूछा है which of the following was added to the preamble of the constitution by forty second amendment, तो वो है सेकुलर शब्द जोड़ा गया था। <clears throat> 40 जो है 73 का जो है आंसर ये आएगा। 74 नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था कि which of the following is not related with the Habermas description of new social movement, तो इसके बारे में मैं यहाँ पर श्योर नहीं हूँ। यदि आपको इसका आंसर आता है तो आप ज़रूर जो है इसको कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। 75 नंबर प्रश्न पूछा गया था which one of the following social organisation is associated with RTI movement, तो जो मजदूर किसान शक्ति संगठन है ये इससे जुड़ा हुआ है। 75 का जो है सी आंसर रहेगा। 76 पूछा गया था प्रश्न the Shah commission was constituted to resolve the controversy of which one of the following, तो जो चंडीगढ़ की जो कंट्रोवर्सी थी 76 का आंसर सी आएगा। 77 प्रश्न पूछा था in which year was the bill for women reservation introduced in the first time in parliament, तो ये 1996 में इंट्रोड्यूस किया गया था। 77 का आंसर जो है बी आएगा। 78 नंबर प्रश्न पूछा था सर्वधर्मा समभाव was the basic principle of which of the following political party, तो सर्वधर्म समभाव ये जो है मुझे लगता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो है मोटो होना चाहिए, इनसे संबंधित होना चाहिए, क्योंकि ये सभी रिलीजन को जो है ये प्रमुखता देते थे। बाकी मैं श्योर नहीं हूँ, यदि आप जो है इसको ऑफिशियल की से देख सकते हैं तो इसका आंसर डी हो सकता है। 78 का जो है डी हो सकता है आंसर। 79 नंबर प्रश्न पूछा था the third democratic upsurge display significance of which one of the following India's electoral politics, तो ये दिखाती है वोटर्स की। 79 का आंसर जो है बी रहेगा। 80 नंबर प्रश्न पूछा गया था एस बी ई ई पी, तो इसका आंसर आएगा A systematic voter education and electoral participation, तो 80 का आंसर जो है यहाँ पर ए आएगा। 81 का प्रश्न जो पूछा था which of the following terms in public administration has coined by Woodrow Wilson, तो पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटॉमी की बात करते हैं वुड्रो विल्सन। 81 का आंसर जो है सी रहेगा। 82 नंबर प्रश्न पूछा था the founder of decision making approach in public administration is, तो ये है चेस्टर बर्नार्ड जो है डिसीजन मेकिंग की बात करते हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में। 82 का आंसर जो है सी रहेगा। 83 नंबर प्रश्न पूछा था new public management is associated with one of the following, तो मिनोब्रुक 2 जो थी इससे संबंधित था न्यू पब्लिक मैनेजमेंट। 83 का आंसर जो है बी यहाँ पर रहेगा।
84 नंबर जो प्रश्न पूछा था वो जो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से ऑथर पूछे गए थे, उनके कॉन्सेप्ट पूछे गए थे। तो लुथर गुलिक जो है पोस्ट कोर्ब की बात करते हैं, हेनरी फ्यूल जो है गैंग प्लैंक देते हैं, एफ डब्ल्यू टेलर जो है आर्ट ऑफ कटिंग मेटल की बात करते हैं, हर्बर्ट साइमन जो है बाउंडेड रैशनैलिटी की बात करते हैं। तो 84 का आंसर जो है यहाँ पर सी होगा, 84 का आंसर जो है यहाँ पर सी होगा, 101%। 85 नंबर प्रश्न पूछा गया था कि which one of the following is not the characteristics of the Weberian bureaucracy. तो बेवरियन ब्यूरोक्रेसी की जो करेक्टरिस्टिक नहीं है वो है कॉन्ट्रेक्चुअल रिक्रूटमेंट की, वो बात नहीं करते हैं। 85 का जो है आंसर रहेगा सी। 86 पूछा था which one of the following are the characteristics of the development administration. तो डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन की जो, अ, विशेषताएं हैं वो गोल ओरिएंटेड भी है, चेंज ओरिएंटेड भी है, क्लाइंट ओरिएंटेड भी है। तो इसका आंसर जो है 86 का आंसर जो है यहाँ पर डी आएगा। 87 नंबर प्रश्न पूछा था the idea of governance was conceptualised for the first time in the context of. तो सब सहारन कंट्री के कॉन्टेक्स्ट में जो है गवर्नेंस की बात की गई थी, आइडिया ऑफ गवर्नेंस को कॉन्सेप्चुअलाइज किया गया था। 87 का आंसर जो है यहाँ पर ए आएगा। 87 का आंसर जो है यहाँ पर ए आएगा। 88 नंबर प्रश्न पूछा गया था who among the following associated with the transformation leadership. तो एमपी फॉलेट जो है एसोसिएटेड है ट्रांसफॉर्मेशन लीडरशिप से। 88 का आंसर जो है डी रहेगा, transformation leadership MP Follett. 88 का आंसर डी रहेगा। 89 था need hierarchy of Maslow refer to. तो जो नीड हायरार्की है इसका आंसर आएगा 89 का डी। वो साइकोलॉजिकल नीड्स की भी बात करते थे, बिलोंगिंग नीड्स की भी बात करते थे और सेफ्टी नीड्स की भी बात करते थे। 89 का आंसर डी रहेगा। 90 नंबर प्रश्न पूछा था who called mother of scientific management. तो मदर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट कहा जाता है लिनियन गिलब्रेथ को। 90 का आंसर जो है ए रहेगा, लिनियन गिलब्रेथ। 91 नंबर प्रश्न पूछा था the good governance day in India is celebrated. तो इसको सेलिब्रेट किया जाता है 25 दिसंबर को। 91 का आंसर जो है डी जो है रहेगा। 92 प्रश्न पूछा था which of the following is are the tool of judicial control over administration. तो इसका आंसर रहेगा D, all of the above. Writs भी होते हैं इसमें, जुडिशियल रिव्यू भी और प्रोग्रेसिव लॉ और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। 92 का आंसर जो है डी रहेगा। 93 नंबर जो प्रश्न पूछा था वो पूछा था arrange following Asian country according to their ranking from clean to corrupt perception index 2018। तो इसके तहत जो है सबसे पहले जो है वैसे इंडिया और चाइना का सेम सेम है, इंडिया का भी इसमें जो है 80 जो है रैंक है, लेकिन इसका जो एग्जैक्ट सीक्वेंस आएगा वो आएगा ए सी, सी के बाद जो है इसमें डी आएगा, श्रीलंका आएगा और श्रीलंका के बाद पाकिस्तान आएगा। तो 93 का आंसर जो है ए यहाँ पर आएगा। 94 नंबर जो प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था the right to information act came into force in the year. तो ये आया था 2005 में। 94 का आंसर बी रहेगा 2005। 95 नंबर प्रश्न पूछा था लोकपाल इन इंडिया इज। तो लोकपाल इंडिया में एक संस्था है, एक इंस्टीट्यूशन है। 95 का आंसर बी रहेगा।
96 नंबर प्रश्न पूछा गया था which of the following denotes denote grass root governance, तो इसमें जो है डी आंसर आएगा 96 का, linking with root, liaisoning with rural, living with the real. 96 का आंसर डी रहेगा। 97 पूछा था स्वच्छ भारत अभियान वॉज लॉन्च्ड ऑन 2 अक्टूबर 2014, तो ये जो है लॉन्च किया गया था राजघाट न्यू दिल्ली से। 97 का आंसर जो है यहाँ पर ए रहेगा। 98 नंबर प्रश्न पूछा गया था गवर्नमेंट प्रोग्राम प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है डील्स विद, तो ये डील करती है कुकिंग फ्यूल से। 98 का आंसर बी रहेगा। 99 नंबर प्रश्न पूछा था which one of the following is the type of audit used in MNREGA, तो जो मनरेगा में ऑडिट यूज किया जाता है वो है सोशल ऑडिट। 99 का आंसर जो है ए यहाँ पर रहेगा। 100 नंबर जो प्रश्न पूछा था food security act was implemented for the first time in which of the following places, तो कालाहांडी में सबसे पहले फूड सिक्योरिटी एक्ट को इम्प्लीमेंट किया गया था। 100 का आंसर जो है यहाँ पर डी रहेगा। तो ये था सूचना का अधिकार 2005 में। भारत में लोकपाल एक संस्था है और 96 का आंसर जो है ये 2 अक्टूबर 2014 को यह जो है राजघाट से शुरू किया गया था। और जो है निम्न में से सर्वप्रथम किस स्थान पर खाद्यान्न सुरक्षा अधिनियम क्रियान्वित किया गया था, यह था कालाहांडी। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.